कि आज सुम्वार का आखरी महीना है सावन का आखरी सुम्वार है और भगवान भोले नाथ का दिन है गंगा जी जो धर्ती बाए तो सीव जी की देटा पर आए फिर आज जो है सारी दुनिया क्तिन ताल करें क्या कहना चाहें गंगा राज एक पिरम कथा और गंगा मातक तौ अप्रण सिर्जी कि क्या लीला है फिल्म में आज जो आख सबसुले बधाए डेर सारी आखर क्या कहना चाहेंगे एक सुभ सुर्वार सुभ दिल भी आपके तर देखें आज सावन के लाश्मबार है ठीक है और आज हमने अपनी फिल्म के शुरुवात किया मुहरत किया ठी अफिल्म एक लवे स्टोडी हमारी कहानी है और मैं इस फिल्म को आरबी चोपडा कोड़क्शन के बर्ना तृले से बना रहा हूं जिसके हमारे प्रडूसर स्षिर कि गिक है और हमारे हिरो श्री विंद्व ग्रकान जी और हमारे हिरहां प्लमीगिरी जि चि यह हबनारे द इसमें स्रीपी भट साहब हैं, माला मिष्रा जी हैं, आपने संजय लहरी जी हैं, अनिता सहगल जी हैं, ठीकिन हमारे खिलम में सारे लोग हैं और मैं इस खिलम को यहीं चाहूँगा कि हमारे दर्शक बहुत अनन्द लेंगे और बहुत इसे खुश सेगो और मैसेद भी सर, जब एक राइटर खुद फिरू की डारेक्टर होता है, तो क्या-क्या चीजे ज्यादा खिलके निखर गाती दावसुने कितना ज्यादा इंटर्टेंटेंट रास्तानी को क्या प्राइटा हैं? सर, देखिये, राइटर लिखता है, तो पूरी पिक्चर अपने दिमाग में पहले ही घुमा लेता है, ठीक है उसके दिमाग में रहता है कि मैं पिक्चर कैसे बनाऊंगा, उसको एक-एक सब, एक-एक कहाने को उसको ध्यान में रखता है हुए, उस फिलम को बनाता है, ठीक आपके देखने वाले सारे चैमल के सारे सब्सक्राइबर को सारे दर्सकों को मेरा पुराम गंगाराज एक बहुत अच्छी साफसुतरी एक बड़ी ही लब प्यारी सी लब स्टोरी है अच्छी सारे लब आपके नाम सुना को गंगाराज एक प्रेम का था इसमें हमारी डिर्क्टर प्रेस पांडी जी आ में को बड़ी प्यारसे बढ़ा बहुत इस मेरे बगुत दोस्तों में वे और बबा के साथ मेरी दूसरी फिल्म है तीसरी फिल्म है आपके साथ जो हमारी भावनाएं होती हैं, जो हमारी भावनाएं होती हैं, जो हमारा ब्रक्त करने का तरीका होता है, बिल्कुल हमारे घर से मिलता जुलताइं का डालॉग होता है। मुझे बड़ी खुशी को कि बताते हुए कि जब बाबा इस कि देते हैं, बताते हैं, तो डालाग मुझे लगभा मुझे आयद होता है, मुझे पता होता कि यह क्या लिखे होंगे। समझाते हैं और हमारे आपके बीच सर्माज में जो वर्ड बोला जाता है, जो परंपरा हैं, जो समावेश हैं, वही प्रदर्सित करना चाहते हैं, आपके साथ काम पके बहुत मला है। पलुजी आपका करना चाहिए है। पलुजी आपका करना मादेव, मैं पल्दरीगेरी आप सभी को करनाम करती हूं। यह फिल्म का नाम है गंगाराज और बहुत ही अच्छा ताइटल भी है, और इसके स्टोरी भी बहुत ही अच्छी है। यह जब हमारे डारेक्टर अखली स्पान्डे सर्जी ने तो इन्होंने कहा कि बहुत चैलेंजिग मूवी है। तो मैंने कहा बिल्कुल करूंगी। मन में यह था कि एक होता है न कि चैलेंजिग मूवी है तो एक अंधर से डर लगता है। थोड़ा बहुत था लेकिन जैसे स्टोरी सुना रहे थे वैसे वैसे confidence level मेरा बढ़ रहा था। मैंने बोला कि नहीं मैं इसको करूंगी। बहुत बखुवी अच्छी स्टोरी है। तो काफी अच्छी स्टोरी हो और एक समाज को मैसेज देगा। और हमारे चौकलेटी हीरो भसपुरी के मतलब भसपुरी वाले बोलते इनको चौकलेटी हीरो तो मैं के साथ काम कर रही ह। यह मेरी सेकेंड फिल्म है निमल जी के साथ और बहुत ही अच्छे एक्टर है और इनसान भी बहुत अच्छे ज्यादा तारिफ नहीं करूंगी फुल जाएंगे। और डारेक्टर सर के साथ यह मेरी पहली मुवी है। प्रेडूसर साहब जो है रवी जोप्रा सर वह बहुत है और यहां के जितने टीम मेंबर से सब लोग सपोर्ट में हैं और काफी अच्छे से मिलके काम कर रहे हैं। तो वेट कीजिए जब भी यह फिल्म आईगी आप लगों को बहुत ही अच्छा लगेगा और अपना प्यार जरूर दीजिएगा। वेल मेरा नाम तुशार गंदर्व है सभी दर्शकों को मेरा बहुत नमशकार। वेल मेरा किवडार इसमें एक फ्रेंड का है जो हीरो के फ्रेंड है और असल जिन्दगी में हम फ्रेंड ही हैं। तो काफी अच्छे कलाकार है विम्मल जी और पलावी जी and thank you so much Akhil जी का जो डेक्टर है नारी फिल्म के इनसे मुझे काफी सीखने को मिला and thank you कहना चाहूंगा for giving me this opportunity for Ravi Chopra sir जिनोंने मुझे उस लायक समझा कि मैं इस करेक्टर को निभापाँ तो वेल इतना ही मैं कहना चाहूंगा बाकी पूरी टीम, crew, sport boy, cameraman, director सब अपना 200% दे रहे हैं और वो फिल्म तभी कामियाब होती है जब शोटे से छोटा बंदा और बड़े से बड़ा बंदा भी अपना पूरा 100% एक फिल्म में लगाता है तो यहां पे हम सभी वही कर रहे हैं सिर्फ आपके लिए तो आप इस फिल्म को पूरा प्यार दीजेगा और हमें सपोर्ट कीजेगा थैंक यस वाग थैंक यू सो मुझ लभी वाग